Hello everyone and welcome back to this YouTube channel that is Savvy Forensics. So friends, आज हम बात करने वाले हैं Break-Action के बारे में। इससे पहले हमने बात कर लिया था bolt action, lever action and slide action के बारे में एंड उसी के कंटिन्यूएशन में आज हम बात करने वाले हैं Break-Action के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर आज हम पूरा देखेंगे जो अपने अलग-अलग टाइप के firearms होते हैं, तो उसमें किस-किस टाइप के firearms में आपको Break-Action देखने को मिलता है, ये किस तरह से वर्क करता है एंड क्या इसका पूरा प्रोसीजर रहता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम अपने आज के टॉपिक को एंड देख लेते हैं Break-Action क्या होता है। सो, अगर हम बात करें Break-Action की, तो सबसे पहले तो इसके जो अदर नेम्स होते हैं उनके बारे में हम देख लेते हैं। ठीक है, सो जो आपका Break-Action होता है it is also known as break open action, break barrel action, break top action और टॉप बैरल Break-Action. ठीक है, सो आपका जो Break-Action होता है उसके इतने सारे यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं, ये सारे आपके नाम होते हैं। ठीक है, तो ये सारे के सारे नाम आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो इसको बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें Break-Action होता क्या है, so it is a break action firearm is one whose barrels are hinged, rotate and perpendicular to the bore axis to expose breech and allow loading and unloading of ammunition. तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो आपका Break-Action होता है अलग-अलग टाइप के firearms में, ये आपका क्या करता है, जो बैरल्स होती हैं उनसे अटैच होता है, उनके साथ में अटैच होता है। बेसिकली जो बैरल्स होती हैं उन बैरल को मूव करने के लिए, क्योंकि जो आपका बैरल्स होती हैं इन तरह के firearms में, वो आपके Break-Action में जो एक तरह की पिन यूज़ होती है उस पिन पर ही हिंज होती हैं, उस पिन पर ही डिपेंडेंट होती हैं। ठीक है, सो ये आपकी जो बैरल्स होती हैं वो Break-Action पर ही डिपेंडेंट होती हैं, उसी के अकॉर्डिंग रोटेट करती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं आपकी जो बोर एक्सेस होता है उसके। और बेसिकली इसका जो यूज़ होता है, सबसे इंपॉर्टेंट यूज़ इसका यही है कि जो भी आपका एम्प्टी कार्ट्रिज केस है उसको firearm के चैम्बर से बाहर निकालना एंड नई फ्रेश कार्ट्रिज को चैम्बर में प्लेस करना। ठीक है, तो यही दो काम होते हैं सारे तरह के एक्शंस का, तो Break-Action का भी सेम आपका यही काम होता है। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका Break-Action की बेसिक सी डेफिनेशन। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पर देख लेते हैं Break-Action किस तरह का दिखता है। ठीक है, सो Break-Action में क्या रहता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में ही, जितने भी तरह के एक्शंस होते हैं उन सभी में आपका इतने ही पोर्शन में आपके firearm में चेंजेस देखने को मिलते हैं, बाकी सारा का सारा आपका सेम रहता है। ठीक है, सो यहाँ पर इसी तरह से क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, एक नॉब होती है आपकी बैरल के ऊपर साइड भी हो सकती है, बैरल के नीचे साइड भी हो सकती है, through which a pin passes and the barrel swivel on this pin. ठीक है, तो जो आपका यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी बैरल है, ये आपका, अ, जो आपका हैंडल होता है firearm का, उसको पकड़ने के लिए हैंडल है।
तो इस हैंडल पे एक या तो यहाँ इस पोर्शन पर या तो इस पोर्शन पर, ये दो जगह होती हैं, या फिर यहाँ पर भी आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पर क्या रहता है, एक बटन टाइप का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है, एक नॉब लाइक स्ट्रक्चर होता है। उसको जब आप प्रेस करते हैं तो उस पर क्या रहता है, उससे एक पिन अटैच होती है अंदर साइड से एंड उसी के थ्रू जो आपकी बैरल होती है वो आपकी रोटेट करती है, ठीक है। सो इस तरह से ये कुछ स्ट्रक्चर होता है। एंड यहाँ पर क्या रहता है, बेसिकली कुछ आपकी जो पिस्टल्स होती हैं उन पिस्टल में क्या होता है, ये जो नॉब होता है ये अलग से नहीं होता है, जो आपका ट्रिगर गार्ड होता है, ये वाला जो ट्रिगर गार्ड होता है ये ट्रिगर गार्ड ही कई बार नॉब का काम करता है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको लीवर एक्शन में बताया था कि लीवर एक्शन में जो लीवर होता है वही आपका ट्रिगर गार्ड का काम करता है। सिमिलरली कुछ जो आपकी पिस्टल्स होती हैं, जो आपकी स्मॉल firearms होते हैं, उसमें जो Break-Action होता है उसमें आपका जो ट्रिगर गार्ड होता है वही आपका नॉब का काम करता है। उसमें क्या होता है, ये आपके नॉब को कवर भी करता है एंड साथ में यहाँ पर एक हल्का सा इस तरह से बटन बनी होती है। तो जब आप इस पर प्रेशर डालते हैं तो या फिर इस पर आगे की तरफ या फिर इस पर पीछे की तरफ, इस तरह से डिपेंड करता है जिस तरह की मैकेनिज्म होती है। तो उससे क्या होता है, ये आपका मूव करता है एंड उसकी वजह से जो आपकी पिन अंदर इससे अटैच होती है वो आपकी रोटेट करती है, उसमें कुछ चेंजेस होते हैं एंड वो बैरल को रिलीव कर देती है एंड बैरल आपकी नीचे साइड में मूव कर जाती है, ठीक है। तो इस तरह के भी आपके firearms देखने को मिलते हैं Break-Action वाले। एंड इसमें कई बार यहाँ पर भी आपकी एक बटन प्रेजेंट होती है, कई बार यहाँ भी देखने को मिलती है एंड कई बार यहाँ भी देखने को मिलती है। वो डिपेंड करता है कि किस तरह का आपका firearm है, ठीक है। तो वो अलग-अलग कंडीशन में अलग-अलग तरह का डिपेंड करता है। एंड बेसिक साइज में यही है कि एक नॉब लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, उससे एक पिन अटैच होती है एंड उस पिन के अराउंड ही आपकी जो बैरल होती है वो रोटेट कर सकती है एंड उसी पे बेसिकली डिपेंडेंट होती है आपकी बैरल, ठीक है। सो जैसे ही आप उस बटन को प्रेस करते हैं, उस नॉब को प्रेस करते हैं, तो आपकी जो बैरल होती है वो फ्रीली रोटेट कर सकती है डाउन साइड में, ठीक है, डाउनवर्ड्स आपकी रोटेट कर सकती है। तो इस तरह से होता है। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पर देख लेते हैं कि ये बेसिकली वर्क किस तरह से करती हैं, ठीक है। So when the barrels are closed in place, मतलब जो आपका नॉर्मल पोजीशन होती है, इस तरह से आपका एक firearm है तो ये एक आपकी नॉर्मल पोजीशन होती है, ठीक है। सो यहाँ पर अगर आपकी जो बैरल है वो इसी पोजीशन पर है, क्लोज है, तो वहाँ पर क्या होता है, द यूज़र जो होता है टर्न करता है लीवर को in front of the trigger, मतलब आपका अगर ट्रिगर जो है, ट्रिगर जो है, ट्रिगर का जो ट्रिगर गार्ड है वही अगर नॉब की तरह वर्क कर रहा है तो आपको उसको मूव करना होता है, उसको पुश करना होता है, या फिर अगर उसमें बटन प्रेजेंट है तो उस बटन को आपको पुश करना होता है, ठीक है। अगर बटन प्रेजेंट है तो उस कंडीशन में आपको बटन को प्रेस करना होता है, अगर लीवर प्रेजेंट होता है तो उसको आपको आगे साइड में मूव कराना होता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो आपकी पिन होती है वो हट जाती है and through which a projection into the slot thereby keeping the barrels moving downwards, ठीक है। जैसे ही आप इसको प्रेस करते हैं, बटन को आप प्रेस करेंगे या फिर नॉब को, जो आपका ट्रिगर गार्ड है उसको आप आगे की तरफ पुश करते हैं, तो उससे क्या होता है, एक बीच में स्लॉट बन जाता है, आपकी पिन जो रहती है वो हट जाती है एंड जो आपकी बैरल होती है वो नीचे साइड में मूव कर जाती है। वो आपकी जो बैरल होती है इसके बाद में कुछ आपकी इस तरह से हो जाती है, यहाँ पर इस तरह से, ठीक है। ये आपका यहाँ पर कुछ रोटेटरी सा, अ, बटन्स प्रेजेंट होते हैं जिसकी हेल्प से ये आपका उस पर रोटेट कर सकती है आगे पीछे साइड में एंड यहाँ से ये आपका अलग हो जाती है। एंड उसके बाद में क्या होता है, जब ये अलग हो जाती है उसके बाद में क्या करना होता है, यहाँ पर आपको अपना कार्ट्रिज प्लेस करना होता है। ये आपका बैरल का चैम्बर होता है एंड अगर आपका कोई एम्प्टी कार्ट्रिज केस है इसमें तो उसको आपको रिमूव कर देना होता है, ठीक है। सो यही इतना सा ही काम होता है, इसी तरह से ही वर्क करता है, ये सारा का सारा इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं। सो जैसे ही आप वो बटन को प्रेस करते हैं तो जो आपकी बैरल होती है वो डाउन साइड आ जाती है and the user can remove the empty cartridge case, insert the new cartridge into the barrel and then close and lock the mechanism, ठीक है। सो इस तरह से आपने जैसे ही बटन को प्रेस किया, आपका जो बैरल थी वो डाउन साइड आ गई एंड then आपने जो एम्प्टी कार्ट्रिज केस था उसको आपने रिमूव कर दिया एंड साथ में एक नए फ्रेश कार्ट्रिज को उसमें डाल दिया आपके बैरल के चैम्बर में एंड उसके बाद में आपने जो आपकी बैरल थी वापस से उसको क्लोज कर दिया एंड पूरा का पूरा मैकेनिज्म आपका बाकी का सेम रहेगा। वही आपने आपका जो ट्रिगर है उसको प्रेस करना है एंड आपकी बाकी सारा जैसा कुछ रहता है मैं आपको ऑलरेडी कई बार बता चुकी हूँ, तो सिमिलरली आपका वही सारा प्रोसेस कंटिन्यू हो जाएगा, ठीक है। सो इस तरह से आपका वर्क करता है Break-Action. I hope आपको समझ में आ गया होगा। बेसिकली इतना ही रहता है आपके Break-Action में। एंड यहाँ से अगर फिर भी कोई तरह का कोई भी डाउट रह जाता है तो मैं आपको, जैसे मैंने slide action, bolt action and lever action के वीडियो छोटे छोटे से सेंड किए थे, वैसे ही इसका भी एक छोटा सा मैं वीडियो सेंड करूँगी। इसके बेसिकली दो वीडियोज़ होंगे, क्योंकि आपके एक रहते हैं जो बटन वाले होते हैं, एक होते हैं आपके जो लीवर वाले होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक पिस्टल का वीडियो आएगा, साथ में आपकी जो कई बार जो बैरल्स होती हैं वो डबल बैरल होती हैं। डबल बैरल कैसे होती हैं, एक तो आपकी ओवर एंड अंडर हो सकती हैं इस तरह से, ठीक है। दूसरी होती है आपकी साइड बाई साइड, मतलब एक आपकी राइट साइड में है, उसी से अटैच आपकी दूसरी लेफ्ट साइड में है। तो इस तरह से भी आपकी बैरल्स देखने को मिलती हैं। तो उनमें आपको Break-Action अगर प्रेजेंट है तो उस कंडीशन में आपको एक ही सेम काम करना है, बस इसमें क्या रहता है, दो हैमर आपके प्रेजेंट होते हैं एंड यहाँ पर आपको दोनों के लिए अलग-अलग ट्रिगर प्रेस कर, मतलब ट्रिगर एक ही होता है, देन आपको उसको प्रेस करना होता है, बाकी सारा आपका मैकेनिज्म सेम रहता है। तो उसमें जैसे ही आप हैमर को अपना जो Break action के लिए जो बटन प्रेजेंट होती है उसको पुश करते हैं तो उससे क्या होता है, जो आपका बैरल होती है वो नीचे साइड में आ जाती है एंड बाकी का सारा आपका सेम रहता है कि आपको निकालना होता है एम्प्टी कार्ट्रिज को, देन फ्रेश कार्ट्रिज को दोनों ही चैम्बर में डालना होता है एंड वापस से आपका सारा का सारा फायरिंग का मैकेनिज्म सेम रहता है, ठीक है। तो इसका भी मैं आपको एक छोटा सा वीडियो भेज दूँगी तो वहाँ से आपको चीज़ें और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। सो आई होप यहाँ तक आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इसके बाद में बस एक वीडियो और है सेमी ऑटोमेटिक एक्शंस का, उसका भी हो जाने के बाद में सारा का सारा आपका firearms कंप्लीट हो जाएगा। देन फोरेंसिक सिग्निफिकेंस है वो मैं आपको बाद में वीडियो अपलोड कर दूंगी। उससे पहले आपके लिए मुझे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो शेयर करना है, वो है आपका नार्को एनालिसिस का, ठीक है। सो नार्को एनालिसिस का जो वीडियो है वो आपको मंडे तक अवेलेबल हो जाएगा, तो वो वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो उसको ज़रूर से देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया आपके Break-Action के बारे में। एंड आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं Facebook page and TELEGRAM CHANNEL को, इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि यहीं पर आपको वो वीडियो अवेलेबल होगा जो आपको, अ, इसका Break-Action का वीडियो, दो वीडियोस मिलेंगे तो वो आपको यहीं पर अवेलेबल होंगे, तो इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लेंगे। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली जा सकते हैं, ठीक है। एंड वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर से कर देंगे, शेयर तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा कर दीजिएगा। एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for watching me here.